Life cycle of termites. आज की इस वीडियो में हम Termites की पूरी लाइफ साइकिल को कवर करेंगे। देखिए, हमने आपको पिछले वीडियो में Termites के बारे में अच्छे से इंट्रोडक्शन दिया और साथ ही साथ Termites के जितने भी कास्ट थे, यानी कि वर्क के आधार पर, काम के आधार पर जितने भी उसमें कास्ट थे Termites में, यानी कि Termites की कॉलोनी में जितने भी कास्ट थे सबके बारे में हमने आपको अच्छे से बताया था। तो फिर भी हम आपको कुछ इमेज यहाँ पर आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, यहाँ पर कुछ इमेज आपको दिख रही होंगी, ये सब डिफरेंट कास्ट हैं Termites में। अगर आप किसी भी Termites की कॉलोनी को देखेंगे तो उसमें अलग-अलग मेंबर आपको दिखाई पड़ेंगे, उनका माउथ पार्ट्स अलग-अलग होगा, उनका शेप और साइज अलग-अलग होगा। तो ये सब चीज़ें जो है बेसिक चीज़ें आपको पिछले वीडियो में बता दी गई थी। कुछ चीज़ें जो बच गई हैं इसकी लाइफ साइकिल से रिलेटेड और साथ ही साथ ये किस तरीके से डैमेज करते हैं और इनका प्रिवेंशन और कंट्रोल क्या है, ये सब जो चीज़ें हैं हम आज की इस वीडियो में इसे कवर करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये डिफरेंट टाइप्स के Termites के कास्ट हैं। यहाँ पर आप कुछ ऐसे मेंबर देखेंगे जिनमें विंग्स पाई जाएंगी और कुछ ऐसे मेंबर रहेंगे जिनमें विंगलेस रहेंगी। और भी यहाँ पर जो इमेज आप देख रहे हैं, ये जितने भी इमेज आप देख रहे हैं इन सब चीज़ों के बारे में आपको पहले ही बता दिया गया है। खास करके किसी भी Termites की कॉलोनी में डिफरेंट टाइप्स के जो मेंबर हैं आप यहाँ पर देख रहे हैं। कुछ जो मेंबर हैं यानी कि खास करके जो सोल्जर्स और वर्कर होते हैं वे साइज में थोड़े छोटे होते हैं। तो ये सब जो देख रहे हैं ये वर्कर और सोल्जर्स हैं। हमने आपको सोल्जर्स के माउथ पार्ट्स के बारे में पिछले वीडियो में बताया था। वहाँ पर जो बताया गया था पिछले वीडियो में, जो सोल्जर्स होते हैं उनका माउथ पार्ट्स जो होता है वह थोड़ा सा डरावना टाइप्स का रहता है। और ख़ास करके जो ये छोटे साइज में आपको दिख रहे हैं वर्कर्स और सोल्जर्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ आपको विंग यानी कि कुछ यहाँ पर फीमेल भी आपको दिख रही हैं जो कि भी इमेच्योर हैं। और ख़ास करके ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये किसी भी कॉलोनी की बोल सकते हैं मदर है, यानी कि यह पूरे कॉलोनी की क्वीन कहलाती है, यानी कि पूरे किसी भी Termites की कॉलोनी की यह सबसे हेड या सबसे मेन मेंबर होती है, क्योंकि यह पूरे कॉलोनी की क्वीन होती है और इसके बॉडी के अंतर्गत एग का डेवलपमेंट हो रहा होता है और यह साइज में सबसे बड़ी होती है। और हमने आपको बताया था एक अच्छी प्रोटेक्शन वर्कर मेंबर के द्वारा इनको दी जाती है। तो आप देख रहे हैं ये जितने भी वर्कर्स मेंबर हैं इनको चारों तरफ से एक सुरक्षा देने, किसी भी प्रकार की समस्या इनको ना हो। तो कुछ इस तरीके का सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो है वह Termites के केस में पाया जाता है। खास करके अगर अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आपको ये सब चीज़ें समझने में थोड़ी सी परेशानी होगी। आप पिछला वीडियो ज़रूर देख लें जिससे ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ आए। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों को जो पढ़ना है वह Termites की पूरी लाइफ साइकिल को अच्छे से स्टडी करना है, यानी कि Termites में जो मेल और फीमेल मेंबर रहते हैं वहाँ पर किस तरीके से कॉपुलेशन करते हैं और कॉपुलेशन के बाद उनकी लाइफ साइकिल जो है वह किस तरीके से आगे बढ़ती है, इन सब चीज़ों के बारे में। तो आज की इस वीडियो में है इसकी लाइफ साइकिल को हम कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Life cycle of termites. देखिए, किसी भी Termites की लाइफ साइकिल को स्टडी करने से पहले हमें इनके जितने भी मेंबर हैं, यानी कि जो मेल मेंबर हैं या जो फिर फीमेल मेंबर हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानना चाहिए। तो हम आपको बता दें जो मेल या फीमेल मेंबर जो भी हैं टर्माइट्स में, उसमें देखिए जो मेल मेंबर होते हैं और जो फीमेल मेंबर होते हैं दोनों के पास विंग्स पाई जाती है और विंग के साथ साथ दोनों में, दोनों मेंबर में आंखें पाई जाती हैं। इसके अलावा जितने भी मेंबर हैं या फिर स्ट्राइल मेंबर जो हैं उनमें आंखें या विंग्स जो रहती हैं वो एब्सेंट रहती हैं। और यहाँ पर होता क्या है कि जो फीमेल मेंबर होती है, फीमेल मेंबर आफ्टर कॉपुलेशन यानी कि एयर में मेल और फीमेल कॉपुलेशन करते हैं, उसके बाद जब फीमेल ज़मीन पर आती है तो वहाँ पर वह जहाँ पर गिरती है तो कुछ दिनों के बाद इसके जो विंग्स रहते हैं वे गिर जाते हैं और इनकी साइज इस तरीके से बढ़ने लगती है, आप इस इमेज में देख रहे हैं। तो हम आपको यहाँ पर जो चीज़ें मेंशन की गई है इसको हम आपको बता दें पहले। देखिए लाइफ साइकिल में सबसे पहले यहाँ पर स्वार्मिंग को मेंशन किया गया है। तो स्वार्मिंग का मतलब होता है कि इसमें होता क्या है कि जो मेल और फीमेल मेंबर रहते हैं वे ये आसमान में यानी कि स्काई में फ्लाई करते हैं। फ्लाई करने के बाद वहाँ पर कॉपुलेशन करते हैं और कॉपुलेशन करने की ये जो पूरी प्रक्रिया होती है स्काई में जाना, इसके अलावा वहाँ पर कॉपुलेशन करना, तो इस ये जो पूरी प्रोसेस होती है वो स्वार्मिंग कही जाती है। तो यहाँ पर यही सब चीज़ें मेंशन की गई है। When the adult insect of colony take flight for the purpose of mating is called as swarming, यानी कि जब एडल्ट मेंबर जो मेल या फीमेल जो भी मेंबर मेल और फीमेल मेंबर जब फ्लाई करते हैं for the purpose of mating, तो ये जो प्रक्रिया कहलाती है वह स्वार्मिंग कहलाती है। और जो ये स्वार्मिंग होती है यह लेट स्प्रिंग या अर्ली समर सीजन में होती है। आपने यह देखा होगा कि जब बरसात का समय स्टार्ट होता है तो कुछ छोटे पतंगे टाइप्स के उड़ते हैं, तो ख़ास करके गांव में वगैरह में इसे पाखी बोलते हैं। तो लेकिन ये जो होते हैं टर्माइट्स ही होते हैं, टर्माइट्स के मेल और फीमेल मेंबर होते हैं। और आपने देखा होगा कुछ समय के बाद लाइट वगैरह जो रहती है वहाँ पर ये अट्रैक्ट होते हैं और कुछ समय के बाद इनके जो विंग्स रहते हैं वे गिर जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं आप देखे भी होंगे। तो यही सब है टर्माइट्स के केस में। यहाँ पर और भी चीज़ जो मेंशन की गई है, in this case adult copulate in the air, इस समय यानी कि स्वार्मिंग के समय ही जो मेल मेंबर रहता है वह फीमेल को फर्टिलाइज कर देता है और फर्टिलाइजेशन के बाद वह ये दोनों ज़मीन पर आते हैं। During copulation they set their wings and settle down on the earth. हमने ये सब चीज़ों के बारे में आपको बता ही दिया कि कॉपुलेशन के तुरंत बाद इनके जो विंग्स रहते हैं वे निकल जाते हैं, सेट आउट हो जाते हैं और ये ज़मीन पर आ जाते हैं। और वहाँ पर देखिए जो फीमेल मेंबर रहती है जहाँ पर ज़मीन पर आती है वहीं पर एक कॉलोनी का निर्माण ये स्टार्ट कर देती है। पहले करती क्या है, ये कॉपुलेशन के बाद इसमें एक का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, तो एग का डेवलपमेंट हो ही रहा है, एग लेइंग भी करेगी और वहाँ पर एक कॉलोनी का निर्माण एक खुद कर देगी।
तो ये सब चीज़ जो रहती है फीमेल के ये सब कैरेक्टर्स होते हैं। In case of termites king also live with queen. ये जो टर्माइट्स और में जो हमने आपको पूरी इसकी लाइफ साइकिल में कॉलोनी के बारे में और साथ ही साथ जितने भी मेंबर्स हैं इन सब चीज़ों के बारे में हमने आपको बताया था। तो हमने आपको बताया था कि जो अदर चीज़ें हैं जैसे जैसे अगर एक यानी कि एपी कल्चर्स में हमने देखा जाए हनी बी के केस में होता क्या कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो मेल मेंबर रहती है उसका डेथ हो जाता है। लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि टर्माइट्स के केस में जो मेल मेंबर रहता है वह फीमेल के साथ रहता है। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन इसमें मेल मेंबर की डेथ नहीं होती। In case of termites king also live with queen, और यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों रहते हैं और दोनों मिलकर कॉलोनी का फॉर्मेशन करते हैं। अब देखिए जो फीमेल मेंबर है उसके अंदर एक का डेवलपमेंट हो रहा है, तो एक का डेवलप डेवलपमेंट हो रहा है और वहाँ पर ये जहाँ पर फर्टिलाइजेशन के बाद जहाँ पर ये गिरते हैं जिस भी जगह पर नमी वाले एरिया पर, तो वहाँ पर अपनी एक नई कॉलोनी का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देते हैं। तो कुछ ही दिनों में ये दोनों मिलकर एक छोटी सी कॉलोनी बनाते हैं। बाद में इनके एग लेइंग होती है, तो एग लेइंग के बाद जो अलग अलग कास्ट रहते हैं धीमे धीमे बड़े होते हैं। तो ये सब चीज़ें जो रहती हैं इनकी लाइफ साइकिल को हम आप अभी आपको और अच्छे से बताएंगे। यहाँ पर जो दूसरा है एग एंड लार्वा। देखिए एग और लार्वा जो रहते हैं टर्माइट्स में, the egg laying capacity of queen is very high. देखिए जो हमने आपको पहले ही बताया था कि जो क्वीन मेंबर होती है यानी कि जो टर्माइट्स में फीमेल मेंबर होती है उसके अंतर्गत बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है एग लेइंग की। एक दिन में यह लगभग सत्तर हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार एक एक दिन में रिलीज करती है अपने बॉडी से। तो आप समझ रहे हैं कि संख्या बहुत ज़्यादा बड़ी है। दो से तीन चार दिन में इनकी पूरी जो पूरी कॉलोनी का निर्माण हो सकता है, इतनी संख्या है। तो after seven days of incubation are hatch into larva. देखिए सात दिनों के इंक्यूबेशन के बाद ये जो लार्वा होते हैं ये हैच आउट हो जाते हैं। और जो क्वीन रहती है, क्वीन पहले दिनों में यानी कि कुछ दिनों तक जो फीमेल रहती है यानी कि जो क्वीन रहती है, मान लीजिए अभी पहली बार इसने एग लेइंग की, एग लेइंग करने के बाद जो नए नए ये सब इमेच्योर जो भी इंसेक्ट हैं तो इनकी देखभाल जो रहती है वह क्वीन खुद करती है, यानी कि अपनी सलाइवा के द्वारा और साथ ही साथ जो भी इसके बॉडी से सिक्रीशन वगैरह निकलते हैं तो उससे यह फीडिंग कराती है। और इसका जो मेंबर उसके रहते हैं उसका केयर जो रहता है वह क्वीन खुद करती है। तो they are able to take care of themself, वह खुद से ही इन सब चीज़ों की देखभाल करती है। Once the nymph are self reliant they start feeding royal pair which which devote itself for breeding. देखिए ये जब थोड़े से बड़े होते हैं तो अपना काम धीमे धीमे स्टार्ट कर देते हैं। तो यही सब चीज़ें हैं यहाँ पर। यहाँ पर और भी चीज़ें जो मेंशन की गई हैं, After establishment of colony of all kinds of caste are differentiated into take care of themselves, यानी कि कुछ समय में जब इनकी कॉलोनी थोड़ी सी डेवलप हो जाती है तो फिर इस जितने भी मेंबर रहते हैं, जितने भी कास्ट रहते हैं, वे धीमे धीमे अपना काम स्टार्ट करते हैं। ये सब चीज़ जो रहती हैं इन्हें कोई अलग से सिखाता नहीं, इनके नेचर के द्वारा ऐसी चीज़ें इनको दी जाती है कि ये खुद ही सीख जाते हैं। तो जैसे ही कॉलोनी थोड़ी सी बड़ी होती है, थोड़ी सी कॉलोनी बढ़ने लगती है, तो जितने भी मेंबर रहते हैं वर्कर अपना काम करेंगे जो, और इसके अलावा किंग जो है वो अपना काम करेंगे, और जो क्वीन है वो अपना काम करेगी, और साथ ही साथ जो सोल्जर्स हैं वे अपना काम करेंगे। तो यही सब चीज़ें हैं। यहाँ पर और भी चीज़ें मेंशन की गई है। In the beginning of colony all the nymph metamorphose into workers and soldiers along with some complementary caste. शुरुआत में जो ये निम्फ रहते हैं वह कुछ वर्कर के साथ और साथ ही साथ कुछ सोल्जर्स और कुछ ही कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट में डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं। ये सब चीज़ें जो रहती हैं फूड के ऊपर निर्भर करती है। तो यहाँ पर जो कुछ वर्कर्स हो जाएंगे और साथ ही साथ यही जो निम्फ यानी कि जो एग लेइंग करने के बाद जो निम्फ निकलते हैं, तो यही निम्फ रहते हैं जो वे कुछ वर्कर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, कुछ सोल्जर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और साथ ही साथ कुछ कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो बस यही सब चीज़ें हैं इसके लाइफ साइकिल से रिलेटेड। बाकी जो चीज़ें हैं आप यहाँ पर स्लाइड में भी देख सकते हैं, अच्छे से मेंशन किया गया है, टू the point सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया है। और अगर आपको और क्लियर चाहिए तो यहाँ पर आप एक इमेज भी देख रहे हैं। इमेज में आपको जितने भी इसकी लाइफ साइकिल की स्टेजेज हैं उसके बारे में मेंशन किया गया है। अगर आपको इमेज क्लियर नहीं दिख रहा है तो आप थ्री डॉट पर क्लिक करके पिक्सल क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे तो क्लियर दिखेगा। बाकी अगर आपको ये इमेज चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो चीज़ें मेंशन की गई हैं, देखिए किसी भी टर्माइट्स की कॉलोनी में जो रहते हैं वह डिफरेंट टाइप्स के कास्ट रहते हैं। सबसे पहले इसके हम मेल और फीमेल मेंबर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये मेल मेंबर है और ये फीमेल मेंबर है। मेल मेंबर जो रहता है वह साइज में थोड़ा सा छोटा होता है, लेकिन विंग्स इसके भी रहते हैं और फीमेल जो रहती है उसके पास भी विंग्स होते हैं। आपको यह जानकर थोड़ी सी हैरानी होगी कि एक बार फर्टिलाइजेशन के बाद यानी कि पूरे लाइफ साइकिल में फीमेल जो रहती है वह एक ही बार मेटिंग करती है और एक बार मेटिंग करने के बाद पूरी लाइफ, पूरे जीवन भर वह एग लेइंग करती है। तो यह भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो मेल और फीमेल मेंबर हैं ये पहले जब थोड़े से मेच्योर होंगे तो फिर ये फ्लाइंग करेंगे, स्काई में फ्लाई करेंगे, जिसे हम लोग स्वार्मिंग बोलते हैं। और आफ्टर फर्टिलाइजेशन कपुलेशन करने के बाद इनके जो विंग्स रहते हैं वे गिर जाते हैं और जहाँ पर ये गिरते हैं वहीं पर एक कॉलोनी का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देते हैं। और जब फीमेल फर्टिलाइज हो जाती है तो एक बार में लगभग सत्रह, सत्तर से अस्सी हज़ार एग लेइंग करती है। वहीं जहाँ पर एग लेइंग करेंगी वहाँ पर अपना कॉलोनी का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देगी। पहले खुद यानी कि अर्ली स्टेज में जब कोई अदर मेंबर नहीं रहते तो जो क्वीन रहती है, क्वीन ही अपना सब कुछ काम करती है। जो निम्फ वगैरह रहते हैं, एक के बाद जो निम्फ की स्टेज आती है इनके लार्वा की, तो वहाँ पर होता क्या है कि जो निम्फ की जो देखभाल करना है और साथ ही साथ जो भी है ये सब क्वीन खुद करती है। जब निम्फ थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो ये अलग-अलग कास्ट में डिफ्रेंशिएटेड हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कॉम्प्ली-, कुछ कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट में डिफ्रेंशिएट हो जाएंगे, कुछ वर्कर्स में हो जाएंगे, कुछ सोल्जर्स में हो जाएंगे, कुछ रिप्रोडक्टिव कास्ट में हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये जो, अ, हैच आउट होंगे यानी कि निम्फ जो है, निम्फ, अ, कुछ समय यानी कि आफ्टर सिक्स मंथ, छः महीनों के बाद ये सब चीज़ें जो है थोड़ी से और इनकी कॉलोनी डेवलप कर जाएगी। तो यहाँ पर ये जो फीमेल है, फीमेल तो अपना काम डेली करेगी, फीमेल डेली सत्तर से अस्सी हज़ार एग लेइंग करेगी। और थोड़े से जैसे ही कुछ मेंबर और हो जाएंगे तो फिर बाकी का काम वो लोग खुद करेंगे, क्वीन सिर्फ एग लेइंग करेगी। और बाकी के जो अदर कास्ट हैं या कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट का मतलब जानते हैं, अगर पूरी कॉलोनी में या मेल या फीमेल में से किसी भी मेंबर की संख्या कम हो गई या फिर कोई डेथ कर गया तो ऐसे में जो ये वर्कर्स रहते हैं इनको जेली वगैरह, ऑयल जेली वगैरह खिलाकर इनके जो सेक्स रहते हैं उस हिसाब से, अ, मेंटेन कर लेते हैं। अगर मेल है तो मेल में हो जाएगा, फीमेल है तो फीमेल में हो जाएगा। ये सब चीज़ें जो रहती है फूड पर निर्भर करती है। तो ये सब किसी भी Termites की कॉलोनी में ये सब जो चीज़ें हैं इसको, अ, ऐसे ही सब चीज़ें हैं, इसको आपको याद रखना है। तो यहाँ पर अगर हम फिर से एक्सप्लेन करना चाहिए, देखिए जो मेल और फीमेल मेंबर हैं पहले क्या करेंगे, स्काई में फ्लाई करेंगे। फ्लाइंग करने के बाद एक, एक, एक दूसरे से कॉपुलेट यानी फीमेल जो है कॉपुलेट होगी फीमेल के द्वारा। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन इनके जो विंग्स रहेंगे वे गिर जाएंगे और जहाँ पर गिरेंगे वहीं पर नई कॉलोनी का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देंगे। एक दिन में लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार एग लेइंग, अ, किया जाएगा जो फीमेल है। और कुछ दिनों तक के जब कोई मेंबर नहीं रहते तो ये जो फीमेल होती है खुद ही देखभाल करती हैं ये निम्फ की। तो निम्फ जब रहे थोड़े से बड़े होंगे तो फिर अलग-अलग कास्ट में, ये कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट में हो जाएंगे, कुछ वर्कर्स में हो जाएंगे, कुछ सोल्जर्स में हो जाएंगे और जो कुछ है वह रिप्रोडक्टिव कास्ट में हो जाएंगे। देखिए कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट का काम बस यही है कि अगर कॉलोनी में किसी भी ऐसी समस्या हो गई कि मेल की डेथ हो गई या फिर फीमेल की डेथ हो गई तो ये जो वर्कर्स मेंबर रहते हैं, वर्कर्स मेंबर रॉयल जेली खिलाते हैं और फीमेल को भी खिलाते हैं, फीमेल को भी खिलाते हैं। यानी कि पूरा काम इनका रिप्रोडक्टिव कास्ट के ऊपर फोकस रहता है जो वर्कर्स होते हैं। तो यही वर्कर्स जो रहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट को, अ, रॉयल जेली वगैरह खिला देते हैं, जिससे देखिए जो कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट होते हैं एक प्रकार के इमेच्योर होते हैं, यानी कि मेल फीमेल ही होते हैं, कोई अलग नहीं होते। लेकिन होते क्या है, ये इमेच्योर होते हैं, पूरी तरीके से मेच्योर नहीं होते। अगर इनको स्पेशल डाइट वगैरह दी, दे दिया जाए तो ये मेल और फीमेल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो एट द इमरजेंसी, यानी कि इमरजेंसी के केस में होता क्या है कि जो वर्कर्स मेंबर रहते हैं, मान लीजिए किसी मेल की डेथ हो गई तो ये वर्कर मेंबर जो रहेंगे वे कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट को, कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट में जो मेल मेंबर होगा उसको रॉयल जेली खिला देंगे। तो होगा क्या कि जब उसे अच्छी डाइट मिल जाएगी तो वह मेल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर किसी भी रिप्रोडक्टिव कास्ट की डेथ होती है तो वहाँ पर ये जो कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट रहते हैं उससे रिकवर कर देते हैं। बाकी सोल्जर्स का काम आप जानते ही हैं, सोल्जर्स किसी अदर इंसेक्ट को इनकी कॉलोनी में आने से रोकता है, यानी कि एक प्रकार से यहाँ खड़े रहते हैं अलग-अलग ब्रांचेज पे और कोई अदर इंसेक्ट इनकी कॉलोनी में एंट्री करना चाहता है तो उसको डराते हैं, भगा देते हैं। बाकी यही सब चीज़ें हैं इनकी लाइफ साइकिल से रिलेटेड और यही सब चीज़ें इनकी लाइफ साइकिल में अगेन बार-बार रिपीट होती है। इसके बाद अगर हम Termites के डैमेज की बात करें तो देखिए Termites के डैमेज बहुत ज़्यादा हैं, खास करके अब जितने भी लकड़ी की बनी वस्तुएँ हैं अगर उनको अच्छे से पॉलिश पेंट नहीं किया जाए तो फिर होगा क्या कि यही Termites उस पर इन्फेक्शन कर देंगे। और ज़्यादातर ये क्रॉप्स पर ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं, खास करके जो शुगर केन क्रॉप हो गई और कुछ ऐसे प्लांट्स भी, बड़े-बड़े प्लांट्स जो रहते हैं उनके अंदर ही एंट्री ले लेते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो Termites हैं बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं किसी भी प्लांट पे या फिर जो भी चीज़ जैसे क्रॉप वगैरह हो गई, फसल जो भी, सब नुकसान ही पहुंचाते हैं। तो अगर हम इसके कुछ डैमेज की बात करें तो यहाँ पर जो है Termites feed on cellulose diet which they obtain from dead and living vegetable matter and destroy food, work, furnitures and all sort of crop, fruits, tree of economics. देखिए हमने आपको यही सब बता दिया कि जो जितने भी सेलुलोज रिच मटेरियल जैसे शुगर केन या फिर वेजिटेबल जितनी हो गई, इसके अलावा फर्नीचर्स जो हैं हमारे घरों में इनके ऊपर भी इनका इन्फेक्शन देखा जाता है। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं। ये सब चीज़ें स्लाइड में मेंशन की गई है, इसे आप नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा first, firstly they attack on dead bark the pith of plant, sometime they cause destruction of building and railway yard by making tunnels below them. देखिए जो Termites होते हैं जब किसी भी प्लांट्स के ऊपर ये इफेक्ट डालते हैं तो फिर करते क्या हैं, पहले इसकी बार्क को एक खाकर ख़त्म कर देते हैं। जब इनकी बार्क यानी कि छाल जो रहती है जब ख़त्म हो जाएगी तो प्लांट को सब सफिशिएंट अमाउंट में उसे फूड वगैरह नहीं मिलेगा तो उसकी डेथ हो जाएगी। इसके अलावा जितने भी रेलवे यार्ड हैं, बड़ी-बड़ी जो बिल्डिंग्स हैं, उनके यहाँ पर जो लकड़ी का यूज किया जाता है उनको बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं। तो यही सब चीज़ें हैं इसके डैमेज के अंतर्गत। बाकी और डैमेज में और भी चीज़ें हैं, आप मेंशन कर लीजिएगा। और इसके बाद इसकी अगर हम प्रिवेंशन और कंट्रोल की बात करें तो देखिए जो Termites होते हैं, Termites के रोकथाम के लिए सबसे अच्छी आइडिया यही है कि अगर किसी भी Termites की कॉलोनी में क्वीन मेंबर को मार दिया जाए तो बहुत हद तक टर्माइट्स को रोका जा सकता है। देखिए, अगर किसी भी टर्माइट्स की कॉलोनी में अगर आप क्वीन मेंबर को मार देते हैं तो जब क्वीन मेंबर ख़त्म हो जाती है, यानी जो फीमेल मेंबर है उसकी डेथ हो जाएगी, तो फिर होगा क्या कि कॉम्प्लीमेंट्री कास्ट नई फीमेल को बनाने में समय लग जाएगा। तो होगा क्या फिर जो उसकी जनसंख्या है टर्माइट्स की वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पर यही सब चीज़ें लिए very difficult to eradicate the termites, so best idea find out the queen and kill her. तो यहाँ पर सही है कि जो क्वीन है उसको मार दिया जाए, सबसे सही यही है। इसके अलावा at the time of plantation the pit should be treated with point two dieldrin. ये सब केमिकल मेथड है, यानी कि पॉइंट टू डाइल्ड्रिन का यूज करना चाहिए जब हम किसी प्लांटेशन करते हैं किसी भी क्रॉप का या फिर किसी भी प्लांट का। तो इसके अलावा जो शुगर केन है, sugar cane at the time of plantation should be dipped in point two five B S C suspension, यानी कि जो बेंजीन हेक्साक्लोराइड होता है उसका यूज करके शुगर केन को प्लांटिंग करनी चाहिए, जिससे ये टर्माइट्स उस पर इफेक्ट ना करें। और भी चीज़ें जो मेंशन की गई हैं यहाँ पर, wooden structure should not be directly touch soil so they should be cement layer. जितनी भी लकड़ी की बनी हुई वस्तुएं हैं वे डायरेक्ट सॉइल से टच नहीं होनी चाहिए। अगर ये सॉइल से टच रहेंगी तो कहीं ना कहीं जो टर्माइट्स हैं उसे इफेक्ट डालेंगे, नुकसान पहुंचाएंगे। तो अब करना क्या है कि जो सॉइल है, सॉइल पर एक सीमेंट की लेयर लगा देनी चाहिए, जिससे जो लकड़ी की बनी हुई वस्तुएं हैं उसको नुकसान ना हो। तो यही सब चीज़ें हैं प्रिवेंशन और कंट्रोल के अंतर्गत। बाकी अगर आप इनमें और भी पॉइंट को ऐड करना चाहें तो ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है सब, आप खुद भी लिख सकते हैं इन सब चीज़ों को। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो जो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।